अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम जिन प्राकृतिक पदार्थों का प्रयोग करते हैं, क्या आप उनके नाम बता सकते हैं? जैसे सूरज, जंगल, वनस्पति और प्राणी, कोयला, पेट्रोलियम, अन्न पदार्थ, पानी, हवा आदि। पृथ्वी पर सजीवों का जीवन कई घटकों पर निर्भर करता है। उसका मूल घटक है ऊर्जा, जो सूरज से मिलती है। श्वसन के लिए हवा, पीने के लिए पानी, वनस्पतियों से और प्राणियों से प्राप्त होने वाला अन्न मिलता है। हवा, पानी और मिट्टी इत्यादि के कारण पेड़ पौधे फूलते फलते हैं, जो प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। आज हम इन्हीं तीन प्राकृतिक संसाधनों का अध्ययन करने वाले हैं। क्या आप हवा को देख सकते हैं? नहीं, हम हवा को नहीं देख सकते हैं। हवा सर्वत्र होती है। हवा ने पृथ्वी को घेरा है, जिसे हम वातावरण कहते हैं। जब हम हवा देख नहीं सकते हैं, तब हम कैसे कह सकते हैं कि हमारे आसपास हवा मौजूद है? यदि आप अपने मुंह के सामने हाथ रखकर फूंके, तब आप हवा का अस्तित्व जान जाएंगे। तेज हवा बहने पर सभी पेड़ पौधे हिलते डुलते हैं, नजर आते हैं। सांस लेते समय हम हवा अंदर लेते हैं और उच्छ्वास के दौरान हम हवा बाहर छोड़ते हैं। चलिए एक गुब्बारा लेते हैं, उसमें हवा भरते हैं। आप देखेंगे कि गुब्बारा फूल कर बड़ा हो गया है, अर्थात गुब्बारे में हवा भर गई है। अब हम एक पानी से भरी बाल्टी लेते हैं और एक खाली गिलास उल्टा करके बाल्टी में डुबोते हैं। हमें गिलास को जरा भी तिरछा नहीं करना है। क्या गिलास डूब रहा है? नहीं, गिलास कदापि नहीं डूबेगा, क्योंकि वो हवा से भरा हुआ है। हवा भले ही दिखाई न देती हो, फिर भी वो गिलास में हर जगह फैली हुई है। इस कारण गिलास में पानी नहीं जा पाया। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि हवा जगह को घेरती है। अब यही प्रयोग हम दोबारा करेंगे। अब हम गिलास तिरछा करके पानी की बाल्टी में डुबोएंगे। क्या गिलास में पानी जा पाया? हाँ, अब पानी गिलास में जा पाया। क्या आप बता सकते हैं क्यों? क्योंकि अब पानी के दबाव से कुछ मात्रा में हवा बाहर फेंकी गई है और उसी जगह पानी आ गया। साइकिल की एक ट्यूब लेते हैं और उसमें जो भी हवा है उसे निकाल लेते हैं। स्प्रिंग तराजू की मदद से अब हम इसका वजन करते हैं। मान ले इसका वजन W1 है। अब हम पहिए में हवा भर देते हैं। अब हम पुनः एक बार इस पहिए का वजन करेंगे। फिर से एक बार वजन करने के लिए हम स्प्रिंग तराजू का उपयोग करेंगे। ये वजन W2 इस नाम से लिख कर रखिए। क्या W1 और W2 में कुछ फर्क है? हम देख सकते हैं W1 और W2 समान नहीं है। W2 W1 से कम है। ये प्रयोग हमें बताता है कि हवा को वस्तुमान और वजन होता है।
सारांश, इस वीडियो में हमने सीखा कि पानी, मिट्टी और हवा ये महत्वपूर्ण नैसर्गिक संसाधन हैं। हम हवा को देख नहीं पाते, लेकिन उसे महसूस कर सकते हैं। हवा जगह को व्यापती है और उसे वस्तुमान भी होता है। पूछे हुए सवालों के जवाब दीजिए। हवा पदार्थ है या अपदार्थ, और क्यों?